हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका हमारे इस YouTube channel youth Indian पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आपके लिए खास अब साइकोलॉजी भुलाए नहीं भूलोगे। बुद्धि, इंटेलिजेंस, अर्थ, परिभाषा, विशेषता, प्रकार एवं बुद्धि लब्धि और उसके मापन से संबंधित अहम जानकारी जो एग्जाम में आ सकती है, जो आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, इस वीडियो को लगातार अंत तक देखिएगा। अगर लगातार देखोगे, ध्यान से देखोगे, तभी आपको ये टॉपिक समझ में आएगा। शुरुआत करते हैं आज के टॉपिक बुद्धि, इंटेलिजेंस। बुद्धि, इंटेलिजेंस। अठारह में इंग्लैंड के फ्रांसीसी गोल्टन ने बुद्धि शब्द का प्रयोग किया तथा जनता का ध्यान बुद्धि की ओर आकर्षित किया। दोस्तों, बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, अठारह में सबसे पहले फ्रांसीसी गोल्टन ने बुद्धि शब्द का प्रयोग किया था। 1890 में ही केटल ने सबसे पहले मानसिक परीक्षण शब्द का प्रयोग किया। मानसिक परीक्षण शब्द का प्रयोग किया था केटल ने 1890 में। 1905 में सबसे पहला बुद्धि परीक्षण, सबसे पहला बुद्धि परीक्षण दोस्तों बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। 1905 में सबसे पहला बुद्धि परीक्षण एल्फ्रेड बिने ने साइमन की मदद से तैयार किया, जिसका नाम था बिने साइमन बुद्धि परीक्षण। सबसे पहला बुद्धि परीक्षण है एल्फ्रेड बिने ने और ये साइमन की मदद से तैयार किया था 1909 में, 1905 में, सॉरी। 1908 में सबसे पहले एल्फ्रेड बिने ने, 1908 में सबसे पहले एल्फ्रेड बिने ने, एल्फ्रेड बिने ने मानसिक आयु शब्द का प्रयोग किया, मानसिक आयु शब्द का प्रयोग किया था। फिर है 1912 में सबसे पहला बुद्धि परीक्षण का सूत्र स्टर्नर व कुहलमान के द्वारा दिया गया। कुहलमान, स्टर्नर व कुहलमान के द्वारा 1912 में दिया गया। सूत्र है मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु एम ए बटे सी ए। दोस्तों, इसमें मल्टीप्लाई टू हंड्रेड नहीं है, ये ध्यान रखना है आपको। सबसे पहला बुद्धि परीक्षण का सूत्र दिया था स्टर्नर व कुहलमान ने। ये दोस्तों अलग अलग नाम से है, ये ध्यान रखना, कुछ डिफरेंट है। 1916 में टर्मन के द्वारा, टर्मन के द्वारा 1916 में बुद्धि लब्धि को संशोधित सूत्र दिया, संशोधित सूत्र दिया था 1916 में टर्मन ने। सूत्र है मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु मल्टीप्लाई टू हंड्रेड, यानी एम ए बटे सी ए मल्टीप्लाई टू हंड्रेड, इससे आपकी मान, बुद्धि लब्धि ज्ञात हो जाती है। तो दोस्तों ये अहम बातें आपको दी जो एग्जाम में आ सकती है। अब आते हैं बुद्धि की परिभाषा। बकिंघम के अनुसार सीखने की योग्यता बुद्धि है, सीखने की योग्यता ही बुद्धि है। मन के अनुसार नवीन परिस्थितियों को झेलने की मस्तिष्क की नवीनता ही बुद्धि है, नवीन परिस्थितियों को झेलने की मस्तिष्क की नवीनता ही बुद्धि है। टर्मन के अनुसार अमूर्त विचारों के बारे में सोचने की योग्यता ही बुद्धि है, अमूर्त विचार जो आते हैं उसके बारे में सोचने की योग्यता ही बुद्धि है। बुद्धि की विशेषता, बुद्धि की क्या क्या विशेषताएं होती है, मोस्टली एग्जाम में बुद्धि की विशेषताएं आती है, आप सभी को पता है।
बुद्धि जन्मजात होती है, इसमें वातावरण से अर्जित नहीं किया जा सकता। हर व्यक्ति की बुद्धि दूसरे व्यक्ति से अलग होती है। बुद्धि एक विकासशील व परिवर्तनशील योग्यता है। लिंग भेद से बुद्धि पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। बुद्धि पर वंशानुक्रम व वातावरण दोनों का प्रभाव पड़ता है। दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट है वंशानुक्रम और वातावरण का बुद्धि पर अवकोश प्रभाव पड़ता है। बुद्धि इकाई न होकर अनेक इकाइयों का समूह है। बुद्धि एक इकाई न होकर इकाइयों का एक बहुत बड़ा दोस्तों गठ है, यानी समूह है। उचित प्रकार से सोचना, समझना, चिंतन करना, कल्पना करना, समस्या समाधान करना आदि योग्यता ही बुद्धि ही है। अमूर्त चिंतन करने की योग्यता बुद्धि है। बुद्धि धर्म, जाति आदि से प्रभावित नहीं होती। याद रखना दोस्तों, धर्म, जाति आदि से प्रभावित नहीं होती। अब दोस्तों बुद्धि के प्रकार। बुद्धि तीन प्रकार की होती है, एग्जाम में जरूर आएगा आपके। थार्नडाइक ने बुद्धि के तीन प्रकार बताए हैं, अमूर्त बुद्धि, ठोस या अमूर्त बुद्धि या सामाजिक बुद्धि। अमूर्त बुद्धि इसका संबंध पुस्तकीय ज्ञान से है। अमूर्त बुद्धि यानी पुस्तकीय ज्ञान से संबंध होता है, जैसे चिन्ह, शब्दों, अंकों, सूत्रों आदि में। और ठोस यानी मूर्त बुद्धि इसका संबंध शारीरिक शिक्षा से होता है या नृत्यों को सीखने व खेलों में भाग लेने के लिए महत्वपूर्ण होता है। सामाजिक बुद्धि, इस बुद्धि का संबंध सामाजिक अनुकूलनशीलता से होता है। याद रखिए दोस्तों, बुद्धि तीन प्रकार है, अमूर्त, ठोस या मूर्त बुद्धि या सामाजिक बुद्धि। अगला है बुद्धि के सिद्धांत। बुद्धि के दोस्तों सिद्धांत मोस्टली एग्जाम में आपके जरूर देखने को मिलते हैं, तो स्पेशली इन सिद्धांतों को अच्छे प्रकार से हम करवा रहे हैं। दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। एक तत्व सिद्धांत। एक तत्व सिद्धांत प्रवर्तक है अल्फ्रेड बिने, सामान्य तत्व है एक तत्व। यह सिद्धांत मान्य नहीं हुआ। इस सिद्धांत को निरंकुशवादी सिद्धांत के नाम से भी जाना जाता है, निरंकुशवादी सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। द्विकारक सिद्धांत। द्विकारक सिद्धांत के प्रवर्तक स्पीयरमैन है। सामान्य तत्व जन्मजात, विशिष्ट तत्व अर्जित, भूख प्यास आदि आदत बनना। बाद में स्पीयरमैन ने एक और तत्व जोड़ा जिसे त्रितत्व कहा गया। त्रितत्व कहा गया स्पीयरमैन ने जो द्विकारक में सिद्धांत में जोड़ा गया, जिसको बाद में त्रितत्व कहा गया। फिर है दोस्तों बहुत तत्व सिद्धांत। बहुत तत्व सिद्धांत के प्रवर्तक है थारनडाइक। थारनडाइक ने अपने बहुतत्व सिद्धांत की तुलना एक बालू के टीले से करते हुए ऊंचाई, चौड़ाई, क्षेत्रफल व गति की चर्चा की है। इस आधार पर सिद्धांत कहलाता है कि बालू का सिद्धांत या परमाणुवादी सिद्धांत है। इसे दोस्तों बहुतत्व सिद्धांत को बालू का सिद्धांत भी कहते हैं, परमाणुवादी सिद्धांत भी कहते हैं, जिसके प्रवर्तक है थारनडाइक। थारनडाइक ने बताया कि व्यक्ति जितनी भी मानसिक क्रिया करता है उतने तत्व बुद्धि के अंतर्गत पाया जाता है। समूह कारक। समूह कारक सिद्धांत दोस्तों, समूह कारक मोस्ट इंपोर्टेंट सिद्धांत है, जिसके प्रवर्तक थर्स्टन जी थे। कारक विश्लेषण पद्धति के आधार पर थर्स्टन ने यह निष्कर्ष निकाला कि सात मानसिक योग्यता का समूह बुद्धि है, जिसमें परीक्षण योग्यता, अंक योग्यता, शाब्दिक योग्यता, वाक शक्ति योग्यता, श्रवण शक्ति योग्यता, तार्किक योग्यता और पर्यवेक्षण योग्यता। और दोस्तों फिर अगला है केले का सिद्धांत।
ये देखिए दोस्तों, केले का सिद्धांत। केले का सिद्धांत, केले ने बुद्धि को पांच मानसिक योग्यताओं से निर्मित माना है। अंक योग्यता, स्थान संबंधी योग्यता या कंठस्थ करने की योग्यता, अनुभव करने की योग्यता या समझने की योग्यता। पदानुक्रमिक सिद्धांत। पदानुक्रमिक सिद्धांत दोस्तों पदों से संबंधित है। इस सिद्धांत में मानसिक योग्यताओं को क्रमिक महत्व प्रदान किया जाता है। इनके अनुसार स्पीरमैन की सामान्य मानसिक योग्यताओं को महत्व दिया है। बुद्धि लब्धि का सूत्र दोस्तों आपके एग्जाम में बुद्धि लब्धि का सूत्र जरूर आता है, चाहे ctet हो, एच टेट हो, यूपी टेट हो, रीट हो, kvs हो, एनवीएस हो, डी ट्रिपल एस बी हो या कोई भी एग्जाम हो टीचर का, उसमें आपको जरूर मिलेगा दोस्तों बुद्धि लब्धि का सूत्र, जिसे मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु यानी एम ए बटे C M multiply two hundred. Terman के अनुसार बुद्धि लब्धि वर्ग आईक्यू लेवल देखिए दोस्तों, आपके एग्जाम में आईक्यू लेवल से संबंधित दो प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं, कृपया ध्यान से और अ, मन लगाकर देखिएगा दोस्तों हमारी वीडियोस। 140 से अधिक प्रतिभाशाली बुद्धि होती है, 120 से 140 अति श्रेष्ठ बुद्धि होती है, 110 से 120 श्रेष्ठ बुद्धि होती है। और सामान्य बुद्धि दोस्तों, सामान्य बुद्धि मोस्टली पूछा जाता है, 90 से 110 होती है। फिर है मंद बुद्धि। मंद बुद्धि शुरू हो जाती है 80 से नीचे, 80 से 90 मंद बुद्धि, ऋण 70 से 80 और 50 से 70 मूर्ख बुद्धि वाले होते हैं और 25 से 50 मूढ़ बुद्धि और 25 से कम जड़ बुद्धि, बुद्धि वाले होते हैं। तो दोस्तों ये प्रोसेस आपको याद रखना होगा और आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आज हमने बुद्धि, बुद्धि के प्रकार, बुद्धि की परिभाषा, अर्थ, महत्वपूर्ण जानकारी और बुद्धि लब्धि वर्ग के बारे में हमने जानकारी दी। इनमें से एग्जाम में आपके दोस्तों जरूर से जरूर प्रश्न आएंगे। इन बुद्धि टॉपिक में से यही हमने बेस्ट वीडियो बनाई है। कृपया ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और कमेंट के द्वारा बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी। Thank you very much, have a nice day.